Hello students, welcome to upciss O level series का लेक्चर नंबर 5 है और पिछली वीडियो में हमने introduction to computer, evolution of computer और हार्डवेयर में हमने इनपुट डिवाइस के बारे में पढ़ा था। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम पीछे कवर कर चुके हैं, ये इनपुट डिवाइसेस हैं। और आज हम processing unit के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, processing unit यानी कि प्रोसेसिंग डिवाइस कहें या फिर processing unit एक ही बात होती है। तो processing unit का काम क्या होता है, देखिए processing unit इनपुट किए गए डेटा को प्रोसेस करने का काम करती है। ठीक है, processing unit का काम क्या होता है, इनपुट किए गए डेटा को प्रोसेस करना। ठीक है, और प्रोसेस किए गए डेटा को आउटपुट डिवाइस के माध्यम से हम प्राप्त करते हैं। हमने आपको पीछे एक डायग्राम दिखाया था जिसमें एक साइड से क्या हो रहा था, डेटा इनपुट हो रहा था, बीच में क्या हो रही थी, प्रोसेसिंग हो रही थी और लास्ट में हमारा आउटपुट आ रहा था। ठीक है, तो ये इनपुट डिवाइस यानी हार्डवेयर का काम होता है, ये प्रोसेसिंग डिवाइस और ये हो गई आपकी आउटपुट डिवाइस। ठीक है, तो यहाँ पर प्रोसेसिंग डिवाइस के एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पर आपका प्रोसेसर यानी जिसे हम सीपीयू बोलते हैं, प्रोसेसर, ठीक है, वो भी आपका क्या है, processing unit है, हार्डवेयर है और मदरबोर्ड। ठीक है, ये दोनों ही पार्ट क्या है आपके processing unit के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर हम कहें या फिर सीपीयू एक ही बात है, एएलयू और सीयू का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है, प्रोसेसर क्या होता है, एएलयू और सीयू का कॉम्बिनेशन होता है। आमतौर पर प्रोसेसर को ही सीपीयू कहा जाता है। ठीक है, और प्रोसेसर की जो स्पीड होती है उसको मिप्स में मेजर किया जाता है, यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। ठीक है, इसमें मेजर किया जाता है जो प्रोसेसर यानी सीपीयू की स्पीड होती है। और बाकी सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल processing unit है, जो कि आपको पता होगा, और यह कंप्यूटर का दिमाग होता है। ठीक है, कंप्यूटर का दिमाग सीपीयू ही होता है क्योंकि वही प्रोसेसिंग करता है किसी भी डेटा को। और सीपीयू का काम निर्देशों अथवा प्रोग्रामों को एग्जीक्यूट करना। ठीक है, निर्देश और प्रोग्राम यानी कि कोई भी इंस्ट्रक्शन या कोई भी सॉफ्टवेयर को एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट का मतलब होता है उसे चलाना। ठीक है, एग्जीक्यूट करना। जब हम कोई सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं तो कंप्यूटर क्या करता है, उसे एग्जीक्यूट करता है यानी कि चलाता है। वैसे तो नॉर्मली एग्जीक्यूट इकट्ठा करना होता है, लेकिन इसका मतलब वही हुआ कि किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करना, एग्जीक्यूट करना। ठीक है, समझ गए होंगे आई थिंक। तो सीपीयू जो है वो निम्न यूनिट से मिलकर बना है। वो निम्न यूनिट क्या है, देखिए यहाँ पर सीयू, एएलयू और एमयू। ठीक है, ये तीनों ही पार्ट जो है वो सीपीयू के पार्ट होते हैं। ठीक है, हम फिर से एक बार आपको बता दें, सीपीयू यानी कि हम जो छोटा सा पार्ट अंदर लगा होता है उसकी बात कर रहे हैं, जो पूरा आपका कैबिनेट सिस्टम होता है जिसमें मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क सारी चीज़ें होती है, उसकी बात नहीं कर रहे हैं। ठीक है, ये आपका सिस्टम होता है और ये आपका होता है सीपीयू। समझ गए होंगे आई थिंक, जो कि मदरबोर्ड के ऊपर ये लगा होता है छोटा सा पार्ट, उसके यहाँ पर तीन पार्ट होते हैं। ठीक है, सीयू, एएलयू और एमयू। सीयू का काम होता है कंट्रोल यूनिट, यानी ये क्या करता है, कंट्रोल करता है इंस्ट्रक्शन को और आउटपुट को, हर एक चीज़ को कंट्रोल करने का काम सीयू करता है। एएलयू यानी अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, ये क्या करता है, अर्थमेटिक और लॉजिकल जो भी कैलकुलेशन होती हैं वो उसे प्रोसेस करता है। और एमयू यानी कि मेमोरी यूनिट, जिसे हम जनरल पर्पस रजिस्टर्स भी बोलते हैं, इसका काम होता है प्रोसेसिंग के टाइम में जो डेटा होता है उसे स्टोर करता है, ठीक है। जो प्रोसेस हो रही होती है उस टाइम जो डेटा होता है उसे कौन स्टोर करता है, जनरल पर्पस रजिस्टर्स यानी कि एमयू, और इसे हम कैश मेमोरी भी बोलते हैं, ठीक है। अभी हम आगे पढ़ेंगे तो I think समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सी यू, एल यू और डेफिनेशन तीनों की लिखी गई है। सी यू यानी कंट्रोल यूनिट, इसका पूरा नाम है, और यह क्या करता है, कंप्यूटर सिस्टम के सभी कार्यों को नियंत्रित करता है, ठीक है। और यह सी पी यू की एक इंपॉर्टेंट यूनिट है। ए एल यू यानी अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, इसका काम क्या होता है, देखिए इसके द्वारा कंप्यूटर में सभी अर्थमेटिक एंड लॉजिकल वर्क जो होते हैं वो सारे किए जाते हैं और ये प्रोसेसर के अंदर होती है। फिर जनरल पर्पस रजिस्टर्स या सीपीयू का एक हिस्सा होता है, ठीक है, जो प्रोसेसिंग के समय डेटा को स्टोर करता है। प्रोसेसिंग के टाइम पर जो डेटा होता है उसको स्टोर करने का काम करता है। और ये कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी होती है क्योंकि ये सीपीयू के सबसे नज़दीक होती है, इसलिए कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी होती है, जनरल पर्पस रजिस्टर्स बोले या फिर कैश मेमोरी बोले, ठीक है, एक ही बात है। तो I think समझ गए होंगे कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी होती है, कैश मेमोरी होती है। और कंप्यूटर में ऐसी मेमोरी जिसका साइज सबसे ज़्यादा होता है तो वो तो होती है सेकेंडरी मेमोरी यानी कि हार्ड डिस्क, समझ गए होंगे I think, ठीक है। सेकेंडरी मेमोरी जितनी चाहे लगा सकते हैं और ये आपकी जो है वो हज़ारों जीबी में आती है, जबकि जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो उनका साइज इतना ज़्यादा नहीं होता, ठीक है। हम जिसकी बात कर रहे थे वो ये सीपीयू है, ठीक है, जिसको माइक्रो प्रोसेसर या फिर सीपीयू बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं मदरबोर्ड की, ठीक है। तो मदरबोर्ड मदरबोर्ड क्या करता है, मदरबोर्ड का काम होता है कंप्यूटर के सभी कंपोनेंट्स को आपस में जोड़ करके रखना, ठीक है। एक सिस्टम में सभी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट एक फाइबर ग्लास के टुकड़ों पर लगे होते हैं, ठीक है, जिसे मदरबोर्ड कहा जाता है। और मदरबोर्ड कंप्यूटर के सभी पार्ट को जोड़ने का काम करता है, समझ गए, ठीक है। इसको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, देखिए कैसे। जो भी हम कंप्यूटर में कीबोर्ड, माउस या फिर स्पीकर, प्रिंटर या माइक या फिर कैमरा, एलईडी या ए टू जेड, ठीक है, CPU, hard disk, DVD writer, जितने भी कंप्यूटर से रिलेटेड पार्ट होते हैं वो जो होते हैं वो आपके मदरबोर्ड से ही जुड़े होते हैं, ठीक है। मदरबोर्ड का काम होता है सभी पार्ट को एक दूसरे से जोड़ करके रखना, ठीक है। यहाँ पर एक नॉर्मल मदरबोर्ड है, इसमें आप देखिए यहाँ पर रैम लगाते हैं, ठीक है। ये जो दोनों स्लॉट दिए गए हैं रैम के लिए दिए गए हैं और ये आपका सीपीयू के लिए है, ठीक है। यहाँ पर आपका सीपीयू लगता है और बाकी ये आपके जो पीछे सॉकेट दिए गए हैं ये यूएसबी सॉकेट है, जिसमें आप कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर या और भी जो यूएसबी पोर्ट रखते हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ये आपका लैन है, नेटवर्किंग, ठीक है। लैन केबल इसमें लगती है जिसके थ्रू इंटरनेट या फिर नेटवर्क बनाए जाते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क, उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे जब नेटवर्क पढ़ेंगे, ठीक है। और ये दोनों भी आपके यूएसबी पोर्ट ही हैं। यहाँ पर ये ऑडियो वीडियो के लिए दिया गया है, ऑडियो वीडियो माइक के लिए। और ये आपका जो रेड वाला है ये माइक के लिए होता है, माइक्रोफोन हमेशा इसमें लगता है। ग्रीन वाला जो है ये ऑडियो के लिए होता है, ठीक है, इसमें ऑडियो स्पीकर लगते हैं। और जो ये ब्लू वाला है ये आपका वीडियो के लिए होता है, ठीक है। और इसकी बात करें तो ये आपका है वीजीए, ठीक है, वीजीए वीडियोग्राफिक एरिया, जिसमें आपका मॉनिटर लगता है, ठीक है, टीएफटी एलईडी जिसमें आपकी लगती है। ये आपका एचडीएमआई पोर्ट है। एचडीएमआई पोर्ट जो होता है इसमें भी आप मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी जो टीएफटी यानी एलईडी है वो अगर एचडीएमआई सपोर्ट है तो आप एचडीएमआई केबल से भी आउटपुट ले सकते हैं, ठीक है।
और बाकी यहाँ पर ये पी एस टू है, ठीक है। ये कीबोर्ड और माउस के लिए होता है। इसमें जो ब्लू कलर वाला है ये आपका होता है कीबोर्ड के लिए, और जो ग्रीन वाला है ये आपका होता है माउस के लिए, ठीक है। तो ये आपके कीबोर्ड के लिए होते हैं, सॉकेट दिए गए होते हैं, ये पी एस टू होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रोसेसिंग डिवाइस आई थिंक समझ में आ गया होगा। प्रोसेसिंग डिवाइस में आपका सीपीयू और मदरबोर्ड और प्राइमरी मेमोरी, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी के बारे में हम डिटेल में तब पढ़ेंगे जब हम मेमोरी पढ़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपकी प्रोसेसिंग डिवाइस में आती हैं। अब बात करते हैं आउटपुट डिवाइस की। आउटपुट डिवाइस काफ़ी सिंपल टॉपिक है क्योंकि सबको अच्छे से पता है, ठीक है। आउटपुट डिवाइस क्या होती हैं, जिस पर हम अपना रिजल्ट देखते हैं, ठीक है, चाहे वो मॉनिटर हो या स्पीकर हो या प्रिंटर हो, ठीक है। तो मॉनिटर क्या है? मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है और इसको विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं, यानी कि वी डी यू भी कहते हैं, ठीक है। और यह देखने में टीवी की तरह होता है। मॉनिटर एक सबसे महत्वपूर्ण आउटपुट डिवाइस है क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली आउटपुट डिवाइस है। इसके बिना कंप्यूटर अधूरा होता है। यह आउटपुट को अपनी स्क्रीन पर सॉफ्ट कॉपी के रूप में प्रदर्शित करता है, ठीक है। सॉफ्ट कॉपी क्या होती है हमने आपको बताया था, जब हमने स्कैनर के बारे में बताया था तो आपको बताया था कि स्कैनर का काम क्या होता है, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में बदलना, ठीक है। और जो आप टी एफ टी यानी मॉनिटर में देखते हैं वो सारी क्या होती हैं, सॉफ्ट कॉपी होती हैं, ठीक है। तो मॉनिटर समझ आ गया होगा क्या होता है। और मॉनिटर में कई सारी टेक्नोलॉजी होती हैं, जैसे C R T, cathode ray tube. ये मॉनिटर जो हैं ये पुराने हैं, आपने देखे होंगे, ठीक है। और ये टेक्नोलॉजी फ़िलहाल अब बंद हो चुकी है। जो आप टीवी टाइप में मॉनिटर होते हैं बड़े बड़े साइज़ के, वो सीआरटी टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। और आजकल जो है वो फ्लैट पैनल मॉनिटर यूज़ किए जाते हैं, यानी जो टीएफटी है हमारी, ठीक है, फ्लैट पैनल मॉनिटर आजकल यूज़ किए जाते हैं, जो एलईडी और एलसीडी, ठीक है। एलईडी और एलसीडी भी अलग अलग टेक्नोलॉजी है। एलसीडी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है। और जो आजकल सबसे ज़्यादा चल रही है वो एलईडी है, ठीक है, क्योंकि एलईडी जो होती है इसकी क्लियरिटी कुछ अलग ही होती है और इस पावर कंजम्पशन कम होता है, ठीक है, ये पावर कम यूज करती है। और एलसीडी की तुलना में जो है वो एलईडी अच्छी होती है। आज की जो न्यू टेक्नोलॉजी है वो एलईडी बेस्ड है, ठीक है। यहाँ पर आपको मैं एक और चीज़ बता दें, देखिए जब हम कंप्यूटर से, यानी अपना जो कंप्यूटर सिस्टम होता है उससे अगर हम कीबोर्ड, ठीक है, और माउस और मॉनिटर यानी कि जो एलईडी टीएफटी आपने लगा रखी है, वो सारी चीज़ें अगर हम निकाल दें, कंप्यूटर तब भी ऑन रहता है। इस चीज़ का ध्यान रखें, ठीक है। अगर हम मान लेते हैं टीएफटी को ऑफ कर दिया, इसका मतलब ये नहीं कि सिस्टम ऑफ हो गया, सिस्टम ऑन ही है, ठीक है। बस हम क्या है कि अगर मॉनिटर हमने बंद कर दिया तो हम आउटपुट नहीं देख पा रहे हैं, बस ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। अगर कीबोर्ड निकाल दिया तो आप टाइप नहीं कर पाएंगे, माउस निकाल दिया तो आप माउस वाला काम नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज़ होती है, कंप्यूटर ऑन रहता है जब तक हम उसको शट डाउन ना करें, ठीक है। बस ये है कि आप कंप्यूटर के जो जो पार्ट आप निकाल रहे हो वो काम नहीं कर सकते। जैसे कंप्यूटर में प्रिंटर नहीं है तो आप प्रिंट आउट नहीं कर सकते, यानी अगर प्रिंटर आपने कंप्यूटर से नहीं जोड़ा है तो प्रिंट आउट नहीं कर सकते, सिंपल, ठीक है। उसी तरह से अगर आपने मॉनिटर यानी एलईडी का यूज़ नहीं किया है तो आप आउटपुट नहीं देख पाएंगे, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं होता है क्योंकि बिना मॉनिटर के तो कंप्यूटर का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। लेकिन ये ये बात हमने इसलिए बताई क्योंकि कई लोग समझते हैं कि जब मॉनिटर यानी टीएफटी बंद हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि सीपीयू बंद हो जाता है, बट ऐसा नहीं है, ठीक है, सीपीयू ऑन ही रहता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आगे मॉनिटर के कुछ लक्षण बताए गए हैं, मतलब उसमें की जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कुछ, जैसे रेजुलेशन होता है, ठीक है, डॉट पिच होता है, तो ये क्या होता है इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखिए रेजुलेशन क्या होता है, ठीक है, डिस्प्ले डिवाइस का महत्वपूर्ण गुण रेजुलेशन या स्क्रीन के चित्र की स्पष्टता होता है। मॉनिटर में चित्र का निर्माण छोटे छोटे बिंदुओं से मिल करके बना होता है, ठीक है, जिसे पिक्सल्स कहा जाता है। अब इसको समझाते हैं डिटेल में, हाँ, इसको पढ़ लेते पहले। जब यह बिंदु चमकते हैं तो एक चित्र का निर्माण होता है और इकाई क्षेत्रफल में उपस्थित बिंदुओं की संख्या रेजुलेशन को व्यक्त करती है, ठीक है। और मॉनिटर की रेजुलेशन क्षमता अधिक होनी चाहिए, रेजुलेशन अधिक होगा तो चित्र की स्पष्टता अधिक होगी, ठीक है। अब इसको समझते हैं। देखिए रेजुलेशन का सीधा मतलब होता है क्वालिटी से, ठीक है। क्वालिटी यानी कि अगर हम किसी वीडियो की बात करें या किसी इमेज की बात करें तो जैसे इमेज होती है तो वो हाई क्वालिटी की होती है, यानी कि एच डी इमेज होती है, ठीक है। तो जो हाई क्वालिटी की इमेज होती है उसमें एक्चुअली में होता क्या है, उसमें एक्चुअली में रेजोल्यूशन ज़्यादा होती है, ठीक है। रेजोल्यूशन क्या होती है इसको और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। देखिए जो कोई भी इमेज आपकी होती है, ठीक है, कोई भी इमेज जो होती है वो छोटे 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 डॉट से मिलकर के बनी होती है और उस डॉट को हम कहते हैं पिक्सल्स, ठीक है। क्या बोलते हैं, पिक्सल बोलते हैं। और आप किसी, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप एक इमेज को, ठीक है, आप एक इमेज को जूम करें, ठीक है, और ख़ास करके उस इमेज को जिसकी क्वालिटी बहुत ही कम हो, अगर आप उसे जूम करेंगे तो आप देखेंगे कि एक हद के बाद में वो इमेज फट जाएगी और उसमें छोटे छोटे, अगर ध्यान से देखेंगे तो उसमें छोटे छोटे स्क्वायर दिखाई देने लगते हैं, ठीक है, उसी को बोलते हैं पिक्सल्स। और जो इमेज होती है वो छोटे छोटे डॉट यानी पिक्सल से मिलकर के ही बनी होती है, ठीक है। अब बात करते हैं वीडियो की, यानी एच डी वीडियो जो होते हैं, तो वीडियो जो होते हैं वो भी एक्चुअली क्या होते हैं कि वो भी पिक्सल्स से मिलकर के ही बने होते हैं, ठीक है। तो जितने ज़्यादा पिक्सल्स होंगे उतनी ज़्यादा उसकी क्वालिटी होगी, यानी कि रेजोल्यूशन होगी। समझ गए होंगे आई थिंक। वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि रेजोल्यूशन अधिक होगा तो चित्र स्पष्ट दिखेगा और मॉनिटर की जो रेजोल्यूशन क्षमता है वो अधिक होनी चाहिए, ठीक है। मॉनिटर यानी कि स्क्रीन जो आउटपुट देख रहे हैं तो जितने आ, आपका जितनी अच्छी आपकी एलईडी होगी उसमें उतनी ही हाई रेजोल्यूशन की क्षमता होगी, कैपेसिटी होगी और उसमें उतना ही क्लियर आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एलईडी आपकी बहुत अच्छी है लेकिन आप उसमें जो है इमेज बिल्कुल बकवास क्वालिटी का देख रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि वो इमेज की क्वालिटी बढ़ा देगा, ठीक है। इमेज भी क्वालिटी की होनी चाहिए और जिसमें आप देख रहे हैं एलईडी वो भी क्वालिटी की होनी चाहिए, समझ गए होंगे आई थिंक, ठीक है। तो ये होता है रेजुलेशन। रेजुलेशन का सीधा मतलब होता है क्लियरिटी से यानी क्वालिटी से, ठीक है। इमेज की क्वालिटी क्या है, एचडी है या नहीं है। उसके बाद है डॉट पिच, ठीक है। डॉट पिच क्या है, डॉट पिच एक प्रकार की मापन तकनीकी है, यानी कि मेजर यूनिट है एक, ठीक है, जिससे हम पता करते हैं कि जो हमारा मॉनिटर है वो कितनी क्वालिटी का है, उसकी कितनी गुणवत्ता है, ठीक है। तो आप इसको पढ़ सकते हैं, इसमें कुछ खास नहीं है। डॉट पिच एक मेजरमेंट यूनिट है, बस आपको इतना ध्यान रखना है, ठीक है, जिससे मॉनिटर की क्वालिटी जो है वो मेजर की जाती है, यानी एलईडी की क्वालिटी कितनी है। उसके बाद प्रिंटर की बात करते हैं। तो प्रिंटर भी क्या है, आपकी एक output devices है और इसके इससे आउटपुट को कागज़ पर छापकर प्रस्तुत किया जाता है, जो कि आपको अच्छे से पता है। कागज़ पर लिए गए आउटपुट को हार्ड कॉपी कहते हैं, ठीक है, हार्ड कॉपी कहते हैं उसे जो हम आउटपुट निकाल लेते हैं। प्रिंटर टेक्नोलॉजी, ठीक है, प्रिंटर जो है वो कई प्रकार के होते हैं, मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, इंपैक्ट प्रिंटर और दूसरे होते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, ठीक है। जो बहुत पहले यूज होते थे वो इंपैक्ट प्रिंटर होते थे, आजकल भी यूज हो रहे हैं, और ज़्यादातर जो यूज होते हैं वो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर यूज होते हैं, जिसमें आपका इंकजेट और लेजर प्रिंटर आता है, ठीक है। इनको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर, ये वह प्रिंटर होते हैं जो प्रिंटिंग करते समय आवाज़ करते हैं, इसलिए इनको इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं। और इंपैक्ट प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं, डॉट मैट्रिक प्रिंटर और सॉलिड प्रिंटर, ठीक है। और ये स्लो होते हैं, ठीक है, इनकी जो इम्पैक्ट प्रिंटर की प्रिंटिंग स्पीड होती है ये स्लो होती है। और बाकी यहाँ पर डॉट मैट्रिक प्रिंटर के बारे में देखिए डिटेल में बताया गया कि ये काम कैसे करता है। और डॉट मैट्रिक प्रिंटर कौन सा प्रिंटर है, ये इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, ठीक है। आपने देखा होगा डॉट मैट्रिक प्रिंटर जो होता है इसका जो प्रिंट आउट होता है वो डॉट डॉट में डॉट डॉट में छपा होता है। जैसे मान लेते हैं अगर राम लिखा है, ठीक है, तो अगर आप डॉट मैट्रिक प्रिंटर से इसको प्रिंट करेंगे तो इस तरह से राम लिख करके उसमें आएगा, मतलब डॉट डॉट में प्रिंट करेगा, समझ गए होंगे I think, ठीक है। इस तरह से आपने देखा भी होगा कई सारे टिकट्स वगैरह जो होते हैं रेलवे के, तो वहाँ पर डॉट में प्रिंट होता है, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, आपने देखा होगा। तो वो डॉट मैट्रिक प्रिंटर होता है। बाकी ये काम कैसे करता है यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। सॉलिड प्रिंटर ये कैसे काम करता है इसको भी आप देख सकते हैं, हालांकि ये इम्पैक्ट प्रिंटर है, आजकल ज़्यादा यूज़ में नहीं लिए जाते। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की बात करें तो इसमें आपका आता है इंकजेट और लेज़र प्रिंटर, ठीक है। इंकजेट जो प्रिंटर होता है इसमें इंक पड़ती है, ठीक है, गीली इंक पड़ती है। और जो लेज़र प्रिंटर होता है इसमें सूखी इंक पड़ती है, पाउडर पड़ता है, ठीक है। लेज़र प्रिंटर अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो लेज़र प्रिंटर बेहतर होता है क्वालिटी में भी और स्पीड में भी, ठीक है, जबकि inkjet printer compare to laser printer slow होता है, ठीक है। अब ये दोनों काम कैसे करते हैं वो आपका यहाँ पर नीचे बताया गया है, आप देख सकते हैं, नीचे पढ़ सकते हैं। इंकजेट प्रिंटर कैसे काम करता है, ठीक है, और इंकजेट के बाद यहाँ पर आपका है लेज़र प्रिंटर, लेज़र प्रिंटर कैसे काम करता है, ठीक है। बाकी प्रिंटर तो आपने देखे ही होंगे। और जो लेज़र प्रिंटर होते हैं यानी कि जिसमें आप इस डॉक्यूमेंट को स्कैन भी कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, वो आपका पूरा फ़ोटो ऑफसेट मशीन होती है जिसमें माइक्रो प्रोसेसर, रैम, रोम, ये सारी चीज़ें उसमें होती हैं, ठीक है, ताकि डेटा को स्टोर किया जा सके। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब आप आधार कार्ड रखते हैं फ़ोटोकॉपी के लिए, ठीक है, तो ये आपका स्कैनर है, आधार कार्ड को आपने स्कैनर पर रखा और नीचे से आपका यहाँ पर पाँच प्रिंट आउट निकल गए, ठीक है। तो ये कैसे निकले, आधार कार्ड जब आपने रखा तो स्कैनर से स्कैन हुआ, यानी ये आपकी क्या हो गई, इनपुट डिवाइस, ये क्या हो गई आपकी इनपुट डिवाइस। स्कैन करने के बाद में आपने प्रिंटर में क्या सेटिंग की, प्रिंटर में आपने सेट किया कि हमें इसकी दस कॉपी चाहिए या पाँच कॉपी चाहिए, तो वो जो सेटिंग आपने की है वो क्या है, डेटा है, इंस्ट्रक्शन है, जिसके लिए मेमोरी चाहिए और उसको प्रोसेस करने के लिए प्रोसेसर भी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास प्रिंटर में फिर निकल के आया आपके सामने कि इसमें माइक्रो प्रोसेसर भी है जो प्रोसेसिंग करेगा, काउंट करेगा कि कितनी कॉपी निकली है, कितनी निकालनी है, और क्या होनी चाहिए, रैम और रोम होनी चाहिए, यानी मेमोरी होनी चाहिए, जो क्या करेगी, जो डेटा स्टोर करेगी, ठीक है। मेमोरी जो है वो डेटा स्टोर करेगी, क्योंकि आपने जो टेन टाइप किया है वो टेन क्या है, डेटा ही तो है, उसे स्टोर करने के लिए मेमोरी चाहिए। तो प्रिंटर में इनपुट हो गया और आउटपुट तो यहाँ पर प्रिंट आउट में निकल ही रहा है, तो इसमें input device, output device, micro processor, RAM, ROM, मतलब ये पूरा जुड़ गया, ठीक है। मतलब इसमें क्या है, जो आप जिस प्रिंटर से फोटोकॉपी करवाते हैं, ठीक है, वो पूरा एक अपने आप में मशीन होता है जिसमें सारे पार्ट लगे होते हैं इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग और स्टोरेज के, ठीक है। और बाकी जो प्रिंटर की स्पीड होती है वो पीपीएम में मेजर की जाती है, पेजेस पर मिनट, ठीक है। एक मिनट में कितने पेज प्रिंट कर रहा है उससे इसकी स्पीड तय की जाती है प्रिंटर की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, उसके बाद है प्लॉटर, ठीक है। प्लॉटर क्या होता है? प्लॉटर भी एक प्रकार का प्रिंटर होता है जिससे जो है बैनर प्रिंट किए जाते हैं, ठीक है। बैनर आपने देखे होंगे, जो होल्डिंग्स बैनर होते हैं उससे प्लॉटर से प्रिंट किए जाते हैं, ठीक है। बाकी आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं मेमोरी की, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, introduction to memory, ठीक है। अभी हमारा जो है चैप्टर नंबर वन यानी पहला चैप्टर ही चल रहा है जिसमें अब हम मेमोरी पढ़ेंगे आगे। तो मेमोरी, ठीक है, मेमोरी यानी कि स्टोरेज यूनिट, ठीक है। स्टोरेज यूनिट यानी कि जो हमारा डेटा स्टोर करती है वो मेमोरी यानी कि स्टोरेज यूनिट कहलाती है। अब कंप्यूटर में कई प्रकार की मेमोरी होती है और सबका अपना अलग अलग काम होता है। देखिए मेन फंक्शनैलिटी जो मेमोरी की होती है वो होती है डेटा को स्टोर करना, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ डेटा स्टोर करती है मेमोरी। लेकिन यहाँ पर मेमोरी को अलग अलग कैटेगरी में बांट दिया गया इसलिए क्योंकि कुछ मेमोरी ऐसी हैं जिनमें जो है जिनका इस्तेमाल सिर्फ कंप्यूटर ही करता है, ठीक है। जिनका इस्तेमाल कौन करता है? कंप्यूटर करता है अपने प्रोसेसिंग के लिए। और कुछ मेमोरी ऐसी हैं जिनका इस्तेमाल यूजर करता है अपना डेटा स्टोर करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से दो कैटेगरी बना दी गई, प्राइमरी और सेकेंडरी। अब यहाँ पर जो प्राइमरी मेमोरी है इनका इस्तेमाल कौन करता है? कंप्यूटर करता है अपने, जब वो डेटा अपना प्रोसेस करता है, स्टोर करता है, उसके लिए प्राइमरी का इस्तेमाल करता है। और सेकेंडरी मेमोरी जो होती है इसका इस्तेमाल करता है यूजर अपना डेटा स्टोर करने के लिए, यानी ऑडियो वीडियो फाइल फोल्डर अगर कुछ स्टोर करना है तो आप सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर करेंगे। और सेकेंडरी मेमोरी कई प्रकार की होती है, मैग्नेटिक डिस्क हो गया, hard disk, floppy disk, optical disk. यानी यह कंप्यूटर की एक स्टोरेज यूनिट होती है या कंप्यूटर का महत्वपूर्ण हिस्सा होती है। इसमें हम डेटा, प्रोग्राम आदि को स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। और इसमें डेटा को बाइनरी फॉर्मेट में यानी जीरो और वन में स्टोर किया जाता है। अब ये जीरो वन में कैसे स्टोर किया जाता है, तो जब हम बाइनरी पढ़ेंगे, ठीक है, बाइनरी भी हम पढ़ेंगे, तो जब बाइनरी पढ़ेंगे तो हमको अच्छे से समझ आ जाएगा कि कंप्यूटर बाइनरी समझता है, बाइनरी क्या होती है, ये सारी चीज़ें तब समझ में आ जाएंगी और जल्दी ही पढ़ेंगे हम बाइनरी। इसको नापने की साइज के आधार पर कई यूनिट हैं, जैसे बाइट, किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट एवं टेराबाइट। इसमें सबसे छोटी यूनिट जो होती है वो बाइट होती है आपकी। नेचुरली मेमोरी जो होती है वो दो प्रकार की होती है। अब नेचुरली का मतलब क्या है यहाँ पर देखिए, टेम्परेरी और परमानेंट। जो मेमोरी होती है चाहे वो प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, रैम हो, कोई भी हो, वो दो प्रकार से हो सकती है, या तो वो टेम्परेरी होगी या फिर वो परमानेंट होगी, ठीक है। टेम्परेरी यानी कि अस्थायी, जो डेटा सिर्फ वो टेम्परेरी बेस पे स्टोर करती है, और परमानेंट यानी कि स्थायी, जो डेटा को परमानेंट तौर पे स्टोर करती है, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्परेरी को वोलेटाइल और परमानेंट को नॉन वोलेटाइल भी बोला जाता है, ये चीज़ आप ध्यान रखें। टेम्परेरी यानी कि वोलेटाइल और परमानेंट यानी कि नॉन वोलेटाइल, ठीक है। मेमोरी के कॉन्सेप्ट में ज़्यादातर जो टेम्परेरी और परमानेंट के लिए जो टर्म इस्तेमाल होती है वो वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेमोरी को कैसे मेजर किया जाता है ये तो आपको पता चल गया, ठीक है। बाइट, किलोबाइट और मेगाबाइट में मेजर किया जाता है। अब ये बाइट, किलोबाइट, मेगाबाइट कई सारी यूनिट हैं, तो इसका क्या मतलब है, तो जैसे होता है आपका ग्राम होता है, नॉर्मली क्या होता है, जो चीज़ें फिजिकली जो हमें मेज़र करना होता है तो उसमें यूनिट होती है ग्राम, फिर उसके बाद होता है आपका किलोग्राम, किलोग्राम के बाद आता है आपका क्विंटल, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, छोटी यूनिट फिर उससे बड़ी यूनिट फिर उससे बड़ी यूनिट। इसी तरह से मेमोरी में भी होता है, सबसे छोटी यूनिट बाइट होती है और बाइट के बाद फिर इस तरह से क्रम होता है, जो कि आगे आपको एक चार्ट पूरा मिल जाएगा, ठीक है। और नॉर्मली जो ज़्यादातर लोग मेज़र करते हैं मेमोरी, जैसे हम लोग मेज़र करते हैं तो वो मेगाबाइट में या फिर गीगाबाइट में मेज़र करते हैं, ठीक है। गीगाबाइट में मेज़र करते हैं क्योंकि गीगाबाइट यानी कि जीबी में, ठीक है, गीगाबाइट यानी कि जीबी में हम मेमोरी को ज़्यादातर अक्सर करके मेजर करते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पढ़ते हैं प्राइमरी मेमोरी के बारे में, ठीक है। तो इस मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहा जाता है, ठीक है। यह तीन प्रकार की होती है, रैम, रोम और कैश, ठीक है। यहाँ पर तीनों का काम अलग अलग होता है। सबसे पहले रैम के बारे में पढ़ते हैं। रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। इसका पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी है और इसकी यहाँ पर कुछ विशेषताएं बताई गई हैं। इसको कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी यानी मेन मेमोरी कहते हैं, या अस्थायी मेमोरी होती है क्योंकि इसमें जो डेटा होता है वो टेम्परेरी बेस पर स्टोर होता है, इसलिए इसको वोलाटाइल मेमोरी भी कहा जाता है। और जो रैम होती है उसमें कंप्यूटर जब बंद हो जाता है आपका तो वो सारा डेटा डिलीट हो जाता है। अब रैम में किस तरह का डेटा स्टोर होता है इसको थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। देखिए मान लेते हैं कि यहाँ पर हम मार्कर चला रहे हैं। क्या चला रहे हैं? मार्कर चला रहे हैं। तो अगर ये मार्कर चला रहे हैं तो ये क्या है? डेटा ही तो है। अगर यहाँ पर अभी हम कोई सॉफ्टवेयर खोले, जैसे नोट पैड लाइक खोलते हैं, ठीक है, नोट पैड, और यहाँ पर नोट पैड में अगर हम यहाँ पर कुछ टाइप करते हैं, यहाँ पर अगर हम टाइपिंग कर रहे हैं तो क्या इसको हमने अभी सेव किया, फाइल में जाकर के सेव किया? फाइल में जाकर के मतलब कि क्या हमने यहाँ पर फाइल में जाकर इसको सेव किया है सेकेंडरी मेमोरी में, अपने हार्ड डिस्क में, डेस्कटॉप पे या कहीं भी? नहीं, नहीं सेव किया। तो यहाँ पर ये टाइप कैसे हो रहा है? टाइप कैसे हो रहा है मीन्स ये क्या है, डेटा ही है। तो जो डी एफ जी डी लिखा है ये क्या है आपका डेटा। और डेटा को स्टोर करने के लिए क्या चाहिए? मेमोरी चाहिए कि नहीं चाहिए? ठीक है, मेमोरी चाहिए। तो ये जो डेटा है आपका, ठीक है, यहाँ पर डेस्कटॉप पे जितना भी आपको दिखाई दे रहा है टोटल डेटा, ये सब रैम मेमोरी पर स्टोर है। कहाँ पर स्टोर है? रैम मेमोरी पर, ठीक है। इसीलिए कहते हैं कि कंप्यूटर की स्पीड अगर आपकी कम है तो आप क्या बढ़ाइए, अपने कंप्यूटर में रैम बढ़ाइए, ठीक है। तो कंप्यूटर की स्पीड कम कैसे होती है? रैम की वजह से। कंप्यूटर की स्पीड कम होने के कई रीज़न है, एक रीज़न उसमें से है रैम, ठीक है। अगर हमारे कंप्यूटर में रैम टू जी बी की लगी है तो क्या हम कंप्यूटर में सिर्फ टू जी बी ही डेटा स्टोर कर सकते हैं, यानी कि ऑडियो वीडियो फोटो मूवी? नहीं, वो तो रैम है, ठीक है। हार्ड डिस्क आपने अगर पाँच सौ जी बी लगा रखी है, हार्ड डिस्क आपने यानी सेकेंडरी मेमोरी हार्ड डिस्क, ठीक है, हार्ड डिस्क अगर आपने पाँच सौ जी बी लगा रखी है तो आप डेटा कंप्यूटर में पाँच सौ जी बी तक का स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। फिर रैम का क्या मतलब है? तो रैम हाँ, जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं, ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर हमने एम एस वर्ड खोला, ठीक है, तो ये एम एस वर्ड यानी विनवर्ड जो सॉफ्टवेयर है आ, इसका भी साइज होगा, इसका क्या होगा, साइज होगा। तो मान लेते हैं कि इसका साइज 500 सौ एम बी है, कितना, 500 एम बी है। तो हमने इसको खोल दिया, तो ये जो टू जी बी हमारी रैम थी उसमें से 500 एम बी तो इसने ले लिया, रैम में जगह बना ली अपनी। अब हमने क्या खोल दिया, मान लेते हैं एग्जांपल के लिए हमने एक्सेल खोल दिया, एक्सेल ने भी 500 एम बी जो है वो अपना ले लिया। फिर इसी तरह से पावर पॉइंट खोल दिया और पावर पॉइंट ने मान लेते हैं 500 एम बी लिया, या पावर पॉइंट में हमने बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनाए तो उसने मान लेते हैं वन जी बी ले लिया, ठीक है, पूरा रैम यूज कर लिया। तो अब इस कंडीशन में जो टू जी बी रैम है वो पूरी पूरी यूज हो गई, हो गई कि नहीं। अब अगर आप कोई नया सॉफ्टवेयर खोलते हैं, ठीक है, अब अगर आप नया सॉफ्टवेयर कोई खोलते हैं, जैसे मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर विजुअल स्टूडियो ओपन कर दिया, तो अब आपका जो कंप्यूटर है वो हैंग हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब उसमें रैम ही नहीं है कि वो डेटा आपका जो है वो कहाँ स्टोर करे। तो इस तरह इसलिए जो है कंप्यूटर में रैम जितनी ज़्यादा होगी, जो स्पीड होती है कंप्यूटर की वो उतनी ही फास्ट होती है, ठीक है। तो I think समझ गए होंगे, ठीक है, रैम का क्या इंपॉर्टेंस है। आगे बढ़ते हैं। बाकी यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं रैम भी जो है वो कई प्रकार की होती हैं, S RAM, D RAM, D D R, S D RAM, ये सब पुरानी से लेकर के नई टेक्नोलॉजी तक हैं। और अभी करंट टाइम में जो है वो आपकी डी डी रैम यूज़ हो रही है, ठीक है, D D R RAM use हो रही है, ठीक है। एस रैम ये क्या है, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी है या फ्लिप फ्लॉप से मिलकर के बनी होती है या ऑटो रिफ्रेश होती है। इसमें डेटा को अधिक समय तक रख सकते हैं। यह एक महंगी मेमोरी होती है, ठीक है। ऑटो रिफ्रेश का मतलब क्या होता है, अब इसको भी थोड़ा समझते हैं। देखिए आपने देखा होगा कि कंप्यूटर को अक्सर लोग रिफ्रेश करते रहते हैं, जब भी थोड़ा सा फ्री होते हैं क्या करने लगते हैं, रिफ्रेश। तो रिफ्रेश से क्या कंप्यूटर हैंग हो रहा होता है तो स्पीड उसकी बढ़ जाती है? नहीं, मतलब हाँ कुछ हद तक कह सकते हैं ऐसा, क्योंकि क्या होता है कि देखिए, तो जब भी हम रिफ्रेश करते हैं तो क्या होता है, जब भी हम रिफ्रेश करते हैं तो कुछ माइक्रो सेकंड के लिए जो है कंप्यूटर मान सकते हैं कि मास्क हो जाता है, यानी कि फ्रीज हो जाता है, ठीक है। जो प्रोसेसिंग होती है, जो कंप्यूटर की प्रोसेसिंग होती है, रैम होती है, जो भी पार्ट होते हैं, वो जब हम भी रिफ्रेश करते हैं तो कुछ माइक्रो सेकेंड के लिए वो फ्रीज हो जाते हैं, जिससे क्या होता है कि कंप्यूटर उतने में थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाता है, ठीक है। जैसे अगर आप कंटिन्यू आठ घंटे से काम कर रहे हो और अगर आपको दस मिनट का रेस्ट का टाइम मिल जाए तो दस मिनट में आप रिफ्रेश हो जाते हैं, ठीक है, वापस से दोबारा काम करने लगेंगे। तो इसी तरह से होता है कंप्यूटर में भी रिफ्रेश, ठीक है। जब आप रिफ्रेश करते हैं तो कंप्यूटर कुछ माइक्रो सेकंड के लिए, थोड़ी देर के लिए जो है वो अपना काम बंद कर देता है, प्रोसेसिंग सारी रोक देता है और फिर उसके बाद कंटिन्यू करता है कुछ माइक्रो सेकंड के लिए, आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो वो होता है रिफ्रेश, ठीक है। तो एस रैम जो होती है वो ऑटो रिफ्रेश होती रहती है, जिसमें रिफ्रेश नहीं करना पड़ेगा आपको। डी रैम जो है ये डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है और यह मेमोरी जल्दी जल्दी रिफ्रेश होती है। रिफ्रेश का मतलब इलेक्ट्रॉनिक चार्ज और डिस्चार्ज, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक चार्ज और डिस्चार्ज का मतलब क्या होता है, तो चार्ज यानी कि कंप्यूटर ऑन है, डिस्चार्ज यानी कंप्यूटर ऑफ है, ठीक है। तो यह एक सेकंड में हज़ारों बार रिफ्रेश होती है, अतः इसकी स्पीड स्लो होती है और यह सस्ती होती है, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा ही रिफ्रेश होती है D RAM, dynamic random access memory. और आगे बात करें यहाँ पर तो डी डी आर, ठीक है, डी डी आर की टेक्नोलॉजी आजकल जो यूज़ हो रही है वो डी डी आर थ्री और फोर रैम यूज़ हो रही है। पुराने कंप्यूटर में कोई भी हो सकती है, लेकिन जो नई टेक्नोलॉजी के कंप्यूटर बन रहे हैं आजकल उसमें डी डी आर थ्री और डी डी आर फोर का यूज़ हो रहा है, ठीक है। सब रैम ही है, इसमें कन्फ्यूजन वाली कोई बात नहीं है, बस आपको हर रैम के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना है और बाकी रैम का जो मेन काम है, ठीक है, वो पढ़ लेना है अच्छे से। रोम की बात करें तो रीड ओनली मेमोरी, रोम का पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी है या कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरी है, ठीक है, जैसा कि पता है। और यह क्या होती है, यह स्थायी होती है, इसमें ध्यान रखना यह क्या होती है, स्थायी मेमोरी होती है, यानी कि नॉन वोलाटाइल, ठीक है। ये क्या होती है, नॉन वोलाटाइल मेमोरी होती है। और ये स्थायी क्यों होती है इसको समझते हैं, ठीक है। देखिए जो रैम मेमोरी हमने अभी भी पढ़ी है तो वो क्या करती थी, कंप्यूटर जब भी आप बंद करते हैं तो सारा डेटा डिलीट हो जाता है। कैसे, तो हमने बताया ना कि जैसे नोटपैड में आप टाइपिंग कर रहे हैं और उस फाइल को आप सेव ना करें, कंप्यूटर बंद कर दें, तो कंप्यूटर ऑन करने पर क्या वो फाइल वापस मिलेगी आपको? नहीं, क्योंकि आपने सेव ही नहीं किया। वो डेटा जब तक रैम पर था, कंप्यूटर जब तक आपने नहीं बंद किया तब तक वो डेटा आपके पास था, और जैसे ही आपने कंप्यूटर बंद किया और वो आपका जो है डेटा डिलीट हो गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका हाँ अस्थायी यानी कि वोलाटाइल मेमोरी। अब जो रोम होती है, रोम ये होती है आपकी स्थायी मेमोरी होती है, यानी परमानेंट मेमोरी होती है, हाँ नॉन वोलाटाइल होती है। तो इसमें किस तरह का डेटा होता है, कंप्यूटर का जो कंप्यूटर है वो रोम को किस तरह से यूज में लेता है, इसको थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इसमें कंप्यूटर को स्टार्ट करने वाली प्राथमिक प्रोग्राम एवं सेटिंग जिसे बायोस कहते हैं उसको रखा जाता है, ठीक है। अब ये क्या होता है, तो देखिए जब कंप्यूटर को हम ऑन करते हैं तो कंप्यूटर ऑन होने की प्रोसेस को बोलते हैं बूटिंग। क्या बोलते हैं, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, क्या बोलते हैं, बूटिंग, ठीक है। और बूटिंग दो प्रकार की होती है, एक होती है आपकी कोल्ड बूटिंग और एक होती है आपकी वार्म बूटिंग, ठीक है। वार्म बूटिंग, दो प्रकार की बूटिंग होती है। कोल्ड बूटिंग का मतलब होता है जब आप कंप्यूटर को फ्रेश, मतलब आप मान लेते हैं एक घंटे के लिए बाहर गए, वापस आए, कंप्यूटर को ऑन किया और जब आप बटन दबा करके ऑन करते हैं तो वो होती है कोल्ड बूटिंग। क्या होती है, कोल्ड बूटिंग। और जब आप कंप्यूटर को जब भी रीस्टार्ट करते हैं, क्या करते हैं, रीस्टार्ट, तो रीस्टार्ट में क्या होता है, कंप्यूटर अपने आप बंद होता है और वापस से अपने आप फिर से खुल जाता है, ठीक है। तो वो जो बूटिंग होती है वो होती है वार्म बूटिंग, समझ गए होंगे आई थिंक, ठीक है। कोल्ड बूटिंग जब कंप्यूटर को आप फ्रेश ऑन करते हैं और जब आप कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हैं तो वो वार्म बूटिंग होती है। तो बूटिंग क्या होती है समझ गए होंगे, कंप्यूटर की ऑन होने की प्रोसेस को बूटिंग कहते हैं। और बूटिंग दो प्रकार की होती है जैसा कि हमने बता दिया। तो जो बूटिंग होती है वो बूटिंग की जो सेटिंग होती है उसको बोलते हैं बायोस, ठीक है। बायोस यानी कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ठीक है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो कंप्यूटर ऑन कैसे होता है इसको समझते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में आपकी जो मेमोरी होती है, जैसे आपने देखा होगा हार्ड डिस्क में सी ड्राइव होती है, डी ड्राइव होती है, ई ड्राइव होती है, एफ ड्राइव होती है, ठीक है, या किसी किसी में सिर्फ सी होती है या फिर इसमें से दो तीन या मतलब कितनी भी हो सकती हैं। तो ये आपकी जो हार्ड डिस्क की ड्राइव होती है तो उसमें क्या होता है, अक्सर करके सी ड्राइव में ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम यानी विंडोज़ किसमें इंस्टॉल होता है, सी ड्राइव में इंस्टॉल होता है। और जब कंप्यूटर ऑन होता है तो उसी सी ड्राइव में जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है उसी के बेस पर ऑन हो जाता है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर जब कंप्यूटर ऑन होगा तभी तो हार्ड डिस्क में पहुंचेगा और वहाँ पर सी ड्राइव में ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा होगा तो वहाँ से वो ऑन करेगा। तो यहाँ तक पहुंचेगा कैसे कंप्यूटर, बिना इंस्ट्रक्शन के तो कंप्यूटर कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। तो क्या होता है कि जो इंस्ट्रक्शन होते हैं, कंप्यूटर ऑन कैसे होगा, कंप्यूटर बूट कैसे होगा, बूट का मतलब वही ऑन कैसे होगा यानी बूट कैसे होगा, एक ही बात है। तो वो जो सेटिंग्स होती हैं वो आपकी जो होती हैं वो रोम मेमोरी में रखी जाती हैं। हम ऐसा कह सकते हैं कि कंप्यूटर ऑन होने की जो सेटिंग होती है वो रोम मेमोरी में होती है, जिसे बायोस सेटिंग कहते हैं, ठीक है, बायोस सेटिंग कहते हैं। कभी आपको हम इसका दिखा देंगे एक वीडियो बना करके कि बायोस सेटिंग क्या होती है, बूट क्या होता है। तो जब भी हम विंडो डालते हैं, जिसको विंडो यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे इंस्टॉल करना पता है, ठीक है, विंडो सेवन या टेन या कोई भी विंडो जिसे इंस्टॉल करना पता है, उसे पता होगा कि बूट क्या होता है, क्योंकि स्टार्टिंग में जैसे आप कंप्यूटर ऑन करते हैं वहीं पर आपको बूट की सेटिंग करनी होती है कि आपको विंडो डालनी है यानी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है या फिर कंप्यूटर को ऑन करना है, ठीक है। हालांकि हम आपको ये भी बताएंगे किसी वीडियो में, आगे प्रैक्टिकली बताएंगे इसको। अभी आप इतना समझ लें कि रोम मेमोरी में क्या होता है कि कंप्यूटर ऑन होने की सेटिंग स्टोर की जाती है, जिसे बायो सेटिंग कहते हैं, ठीक है। और यह कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर स्थायी रूप से लगी होती है। आ, इसका नाम रीड ओनली मेमोरी इसलिए पड़ा क्योंकि इसमें हम सिर्फ क्या कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, ठीक है। रीड कर सकते हैं मीन्स रोम मेमोरी में कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग के टाइम जो भी डेटा उसमें डाल दिया गया होगा, बस आप उसका सिर्फ यूज कर सकते हैं, उसमें कोई भी चेंजेस वगैरह नहीं कर सकते। जैसा कि आप हार्ड डिस्क में कोई भी मूवी डाल करके डिलीट कर सकते हैं, बट रोम में जो एक बार आ गया वो आ गया, तो रोम मेमोरी में जो डेटा है वो डिलीट नहीं कर सकते, ठीक है। हालांकि एक नॉर्मल इंसान डिलीट नहीं कर सकता, बाकी डिलीट कर सकते हैं जो कंप्यूटर इंजीनियर्स हैं, जो मैंने रिपेयरिंग करते हैं, ठीक है, वो चाहे तो डिलीट कर सकते हैं अगर उनको आता है तो, ठीक है। और जो रोम है आपकी वो तीन प्रकार की होती है, एक तो होती है आपकी पी रोम, दूसरी होती है ई पी रोम, ठीक है, और तीसरी होती है आपकी ई ई पी रोम, ठीक है। तीनों के फुल फॉर्म नीचे दिए गए हैं। अब इसमें क्या अंतर है देखिए, तो स्टार्टिंग में जो सबसे पहले आई थी वो आई थी पी रोम, ठीक है। पी रोम में क्या होता था, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। इस मेमोरी में क्या होता था कि सिर्फ एक बार प्रोग्राम कर दिया जाता था, उसके बाद में हम इस प्रोग्राम को डिलीट नहीं कर पाते थे, ठीक है। अगर मान लेते हैं गलती से गलत प्रोग्राम हो गया रोम मेमोरी में तो उसे डिलीट नहीं किया जा सकता था, इसलिए उसको बोलते हैं पी रोम, यानी प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, जो शुरुआती कंप्यूटर में इसी का यूज़ किया गया था। उसके बाद आई ई पी रोम, ठीक है। ई पी रोम में क्या था कि ये इरेजेबल थी, यहाँ पर देख सकते हैं erasable programmable read only memory, ठीक है। इसमें क्या होता था, डेटा को इरेज कर सकते थे, लेकिन इसे इरेज करने के लिए हमें क्या होता था, अल्ट्रावायलेट लाइट का इस्तेमाल करना होता था, अल्ट्रावायलेट रेस का, ठीक है, यानी पराबैंगनी किरणों का, ठीक है। इसे डिलीट करने के लिए क्या करना पड़ता था, हमें धूप में रखना पड़ता था, जहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेस पड़ती थी और वो मेमोरी डिलीट हो जाती थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ई पी रोम, ठीक है। ये जो आप पार्ट यहाँ पर देख रहे हैं, तो इस पार्ट पर जब अल्ट्रावायलेट रेस पड़ती है तो ये जो है मेमोरी डिलीट हो जाती है, ठीक है। और ये है आपकी पी रोम, जिसे डिलीट नहीं कर सकते, सिर्फ प्रोग्राम कर सकते हैं। और आजकल के कंप्यूटर में जो यूज़ होती है वो ई ई पी रोम यूज़ होती है, यानी कि आपकी electronic erasable programmable read only memory. इसे इलेक्ट्रॉनिकली यानी कि कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर लगे लगे ही इसमें का जो डेटा है वो डिलीट किया जा सकता है इलेक्ट्रॉनिकली, यानी कि लाइट की मदद से, ठीक है। यानी कुछ इंस्ट्रक्शन देने के बाद में डेटा डिलीट हो जाता है, सिंपल। बात करें कैश मेमोरी की, ठीक है। कैश मेमोरी यह क्या होती है, सीपीयू एंड रैम के बीच में होती है और सीपीयू और रैम के बीच में एक ब्रिज का काम करती है, ठीक है। और कैश जो मेमोरी होती है ये तीन प्रकार की होती है, एल वन, एल टू और एल थ्री, ठीक है। यानी इसके तीन कैश होते हैं, एल वन, एल टू और एल थ्री, ठीक है। अब ये कैश मेमोरी जो होती है वो सीपीयू के पास होती है और ये सबसे फास्ट मेमोरी होती है, इसे एमयू भी बोलते हैं या फिर जनरल पर्पस रजिस्टर्ड भी बोलते हैं, हमने आपको बताया था। अब यहाँ पर इसके तीन लेवल क्या होते हैं इसको समझ लेते हैं। एक्चुअली लेवल का मतलब आ, उसके पार्टीशन होते हैं जिसका अलग अलग काम होता है, ठीक है। एल टू और एल थ्री का काम होता है मेन मेमोरी से डेटा को सीपीयू यानी रजिस्टर्स के पास पहुँचाना जब वहाँ पर प्रोसेस किया जाएगा, ठीक है। तो ये डेटा ट्रांसफर करने के लिए मतलब एल टू और एल थ्री।
जो है ये ब्रिज का काम करती हैं और उसमें जो एल वन कैश होती है एक्चुअली में उसमें डेटा जो है वो स्टोर होता है, कौन सा प्रोसेसिंग जब हो रही होती है, ठीक है, वो डेटा कहाँ पर स्टोर होता है, एल वन कैश में, ठीक है। यहाँ पर कैश के जो तीन लेवल बताए गए हैं L one, L two, L three, ये इतना डिटेल में O level के सिलेबस में नहीं है, ठीक है। यहाँ पर हमने डायग्राम में डाल दिया है, बाकी इतना एडवांस वहाँ पर नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर थोड़ा सा समझा दे, देखिए ये आपका क्या है, सीपीयू है और ये आपकी मेन मेमोरी है। मेन मेमोरी यानी कि ये आपकी क्या है, रैम है और रोम है, ठीक है। बीच में क्या है, कैश है जो कि ब्रिज का काम करती है। और यहाँ से अगर इस डायग्राम की बात करें तो इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्चुअल मेमोरी। वर्चुअल मेमोरी क्या होती है, तो virtual memory in hard disk part, ठीक है। जो आपकी हार्ड डिस्क होती है यानी जो सी ड्राइव होती है, अगर हम आपको दिस पीसी यानी कंप्यूटर में दिखाएं तो यहाँ पर जो सी ड्राइव है और डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, ये तीनों ही किसके पार्टीशन है, हार्ड डिस्क के, यानी कि एच डी डी के पार्टीशन है, सॉरी, ठीक है। तो हार्ड डिस्क में ये जो दो पार्टीशन है इसमें आप अपना डाटा रख सकते हैं, लेकिन जो सी ड्राइव है इसमें जो है कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, तो चाहें तो इसमें भी डेटा रख सकते हैं, लेकिन ये डेटा सेफ नहीं रहता, ठीक है। जब भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम बदलेंगे वो डेटा आपका डिलीट हो जाएगा। तो ये जो सी ड्राइव होती है ये वर्चुअल मेमोरी होती है, ये आपकी क्या होती है, वर्चुअल मेमोरी, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना, वर्चुअल मेमोरी होती है। और वही बताया गया यहाँ पर वर्चुअल मेमोरी यानी सी ड्राइव। उसके बाद आती है आपकी रैम, ठीक है, डी रैम, रैम, और उसके बाद आपका आता है कैश, और कैश ब्रिज का काम करता है। और इसमें एल वन जो होता है वो डेटा स्टोर करता है और सी पी यू जो है वो प्रोसेस करता है फिर उसके बाद, ठीक है। समझ गए होंगे आई थिंक। आगे बढ़ते हैं, फिर बात करते हैं सेकेंडरी मेमोरी, जो कि काफ़ी आसान है। सेकेंडरी मेमोरी जो है आपकी ये स्टोरेज डिवाइस होती है जिसमें आप अपना ऑडियो, वीडियो, फोटो ये सारी चीज़ें स्टोर करते हैं, और ये परमानेंट मेमोरी होती है, यानी परमानेंट स्टोरेज डिवाइस है, लेकिन इसकी जो स्पीड होती है वो स्लो होती है, ठीक है, कंपेयर टू प्राइमरी मेमोरी, ठीक है। और जो मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव होती है उसकी स्पीड तो और भी स्लो होती है, ठीक है, क्योंकि वो कंप्यूटर में बाहर से अलग से लगाई जाती है जिसे फ्लैश मेमोरी कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ बताई गई है, देखिए डेटा को एक्सेस करने के आधार पर यह दो प्रकार की होती है। जो सेकेंडरी मेमोरी है ये भी दो प्रकार की होती है डेटा को एक्सेस करने के मामले की बात करें तो, ठीक है। तो यहाँ पर सीक्वेंशियल एक्सेस और डायरेक्ट एक्सेस। सीक्वेंशियल एक्सेस का मतलब ये होता है कि आपकी मेमोरी में जो भी डेटा है उसे आप सीक्वेंशियली एक्सेस कर सकते हैं। मान लेते हैं कि हमारी एक मेमोरी है और उस मेमोरी में दस सॉन्ग पड़े हैं, ठीक है, टेन सॉन्ग पड़े हैं, कोई भी गाने पड़े हैं, तीन चार पाँच, ठीक है, छः सात, इस तरह से नौ और दस, ठीक है। ये आपकी मेमोरी में दस सॉन्ग पड़े हैं और इन दस सॉन्ग में से हमें पाँचवें नंबर का सॉन्ग डायरेक्टली सुनना है। तो अगर पाँचवें नंबर का सॉन्ग हम डायरेक्टली सुन पा रहे हैं तो वो मेमोरी आपकी आएगी डायरेक्ट एक्सेस के अंतर्गत, ठीक है। और अगर आप पांचवी यानी पांचवें सॉन्ग को सुनना चाहते हैं लेकिन आप पांचवें को डायरेक्ट नहीं सुन सकते, पहले आपको वन फिर टू फिर थ्री या फोर आपको ये सुनने पड़ेंगे, या अगर नहीं सुनने पड़ेंगे तो आपको इन्हें स्किप करना पड़ेगा, मतलब इन्हें काटना पड़ेगा और काटने के बाद में आप पाँचवें नंबर पर आ सकते हैं। तो वो आपकी मेमोरी जो होती है वो कहलाएगी सीक्वेंशियल एक्सेस, यानी आप उसे एक सीक्वेंस में एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि मैग्नेटिक टेप होते थे, आपको पता होगा, नीचे यहाँ पर इमेज भी दी गई है, आपको हम इमेज दिखा देते हैं ताकि क्लियर हो जाए थोड़ा सा। नीचे बढ़ते हैं तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है, मैग्नेटिक टेप है। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, <clears throat> आप लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों ने हो सकता है मे भी ना देखा हो, तो बता दें ये भी एक क्या है, मेमोरी है। और ये कौन सी मेमोरी है, ये सीक्वेंशियल एक्सेस है, ठीक है।
इसमें जो है यहाँ पर आप ब्लैक ब्लैक देख रहे हैं, ये रिबन होता है और जो डेटा होता है यानी जो सॉन्ग होते हैं आपके वो इसी में स्टोर होते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये पूरा रिबन है और आपको पाँचवें नंबर का अगर गाना सुनना है तो इस कंडीशन में इसका जो रिबन है वो आपको इस साइड में पहले लपेटना पड़ेगा और फिर जब पाँचवें नंबर का सॉन्ग आएगा तो वहाँ पर आप उसको सुन सकते हैं। यानी कि ये क्या है, सीक्वेंशियल एक्सेस है, आप इसे डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर सकते। और डायरेक्ट एक्सेस जो आप, आप यूज करते हैं अपने फ़ोन में पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड, वो डायरेक्ट एक्सेस है, क्योंकि आप कोई भी सॉन्ग कहीं से भी प्ले कर सकते हैं, उसे डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे सीक्वेंशियल एक्सेस और डायरेक्ट एक्सेस क्या होता है, ठीक है। और बाकी यहाँ पर मैं ये आपका जो है मैग्नेटिक टेप है, ठीक है, ये भी मेमोरी है। और इसी तरह से मैग्नेटिक डिस्क, मैग्नेटिक डिस्क के अंतर्गत आपका हार्ड डिस्क, फ्लॉपी डिस्क और जिप डिस्क आता है, ठीक है। और फ्लॉपी डिस्क भी आप लोगों ने देखा होगा, कैमरे में जो यूज़ की जाती है वो फ्लॉपी डिस्क होती है। और यहाँ पर हार्ड डिस्क के काम करने की जो है वो मतलब यहाँ पर हार्ड डिस्क काम कैसे करती है वो चीज़ बताई गई है, ठीक है। तो इसे आप अच्छे से पढ़ लेना कि हार्ड डिस्क जो है वो कैसे काम करती है। और अगर कोई कन्फ्यूजन होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो इसके ऊपर हम हार्ड डिस्क के ऊपर एक पर्सनल इसका वीडियो बना देंगे कि हार्ड डिस्क काम कैसे करती है, ठीक है। फिलहाल आप इसको पढ़ लें अच्छे से, ठीक है। हार्ड डिस्क भी एक सेकेंडरी डिवाइस है। फ्लॉपी डिस्क, ठीक है, फ्लॉपी डिस्क जो है ये आपकी, ये भी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। और यहाँ पर नीचे इमेज दी गई है। ऑप्टिकल डिस्क की बात करें तो ऑप्टिकल डिस्क आपने यूज की होगी, आपने देखा होगा, जिसमें C D, D V D, B R D ये सारी चीज़ें आती हैं। ये ऑप्टिकल डिस्क होती है, यहाँ पर इमेज दी गई है, ठीक है। इसमें देखिए ये आपकी क्या होती है, सी डी होती है जिसका साइज कम होता है, और ये आपकी डी वी डी होती है जिसका साइज उससे भी ज़्यादा होता है। ये आपकी होती है बी आर डी जिसका साइज और भी ज़्यादा होता है, और एच वी डी का जो साइज होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। किसका कितना साइज होता है वो आपको ऊपर मिल जाएगा, यहाँ पर हमने दे दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये मेमोरी यूनिट है, ठीक है। मेमोरी यूनिट यानी मेमोरी को मेजर कैसे किया जाता है। सबसे छोटी यूनिट जो होती है वो आपकी बिट होती है, ठीक है, यानी मशीन लैंग्वेज जिसमें जीरो और वन होता है, ठीक है। जीरो और वन होता है, इसका मतलब या तो जीरो होगा या तो वन होगा, सिर्फ एक चीज़, ठीक है। अगर जीरो है या फिर वन है, दोनों में से कोई एक चीज़ होगी तो वो आपका एक बिट कहलाएगा, ठीक है। अगर जीरो और वन दोनों है, ठीक है, तो आपके वो दो बिट हो जाएंगे, ठीक है, समझ गए होंगे आई थिंक. निबल का हो निबल क्या होता है, ठीक है, तो निबल जब चार बिट हमारे पास हो जाती है तो उसको हम एक निबल बोलते हैं, ठीक है। चार बिट यानी कि एक निबल। इसी तरह से आठ बिट यानी कि एक बाइट, समझ गए होंगे, एक बाइट यानी कि आठ बिट, या फिर हम कह सकते हैं दो निबल, एक ही बात है, ठीक है। दो निबल यानी कि आठ बिट, आप इसे देख सकते हैं। किलोबाइट यानी कि के बी शॉर्ट नेम, ठीक है, जिसमें क्या होता है एक हज़ार चौबीस बाइट होती है। इसी तरह से एम बी एक हज़ार चौबीस के बी होती है, और फिर उसके बाद जी बी जिसमें एक हज़ार चौबीस एम बी होती है, ठीक है। ये आप अच्छे से समझ सकते हैं। और बाकी यहाँ पर कई सारी यूनिट दी गई हैं, लेकिन आपको इसमें सारी नहीं पढ़नी है। आप यहाँ तक पढ़ लेंगे पेटाबाइट तक, तब भी काफ़ी है, ठीक है। पेटाबाइट से आगे जो है ये आपका एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, बाकी नॉलेज के लिए आप पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब अगला है इंट्रोडक्शन टू सॉफ्टवेयर, ठीक है। सॉफ्टवेयर क्या होता है, तो अभी तक देखिए जितना हमने पढ़ा है वो सब टोटल हार्डवेयर था। हार्डवेयर में आपका इनपुट डिवाइस हो गया, प्रोसेसिंग डिवाइस हो गया, स्टोरेज डिवाइस हो गया और आउटपुट डिवाइस हो गया, साथ ही साथ introduction to computer वो भी आपका क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपका जो है टॉपिक शुरू होगा इंट्रोडक्शन टू सॉफ्टवेयर, जिसमें हम समझेंगे कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, system software, application software, utility software, ये सब क्या होते हैं, इसको समझेंगे इस टॉपिक में, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और अगली वीडियो में हम इंट्रोडक्शन टू सॉफ्टवेयर से स्टार्ट करेंगे।
तो ओके, सो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.